बेटा आज के रिवीजन लेक्चर में मैं आपका welcome कर रहा हूँ। सो, आपको मैं आयोनाइजेशन एनर्जी के बारे में बताना चाहता हूँ कि एक नया पीरियोडिक प्रॉपर्टी है ये, और मैंने आपको बताया था कि पीरियोडिक प्रॉपर्टीज कौन सी प्रॉपर्टी होती हैं। पीरियोडिक प्रॉपर्टीज वो प्रॉपर्टीज होती हैं जो वेरी करती हैं with respect to electronic configuration, और वो चेंज होती रहती हैं पीरियड में जब आप लेफ्ट टू राइट जाते हो, और ग्रुप में जब आप टॉप टू बॉटम जाते हो। तो सबसे पहले आपको आयोनाइजेशन एनर्जी की डेफिनेशन पता होना चाहिए। ये आज की पीरियोडिक प्रॉपर्टी हम स्टडी कर रहे हैं, इसको हम पीरियड में भी स्टडी करेंगे, ग्रुप में भी स्टडी करेंगे, बट not today. तो बच्चों ये है क्या प्रॉपर्टी, इसकी डेफिनेशन हमें कहती है it is the amount of energy required to remove the most loosely bound electron from an isolated gaseous atom. ठीक है, एक आइसोलेटेड एटम के अंदर से उसकी आउटरमोस्ट शेल में से जहां पर न्यूक्लियस की अट्रैक्शन सबसे कम है, जब हम इलेक्ट्रॉन को निकालते हैं उसको हम बोलते हैं आयोनाइजेशन एनर्जी। तो फिर मैंने आपको अलग-अलग एग्जांपल करके दिखाई। सबसे पहले मैंने आपको केस यह दिखाया है यहाँ पे कि कोई भी एक एटम है गैसियस स्टेट में, उस पर आयोनाइजेशन एनर्जी लगाओगे तो वो एटम किस में कन्वर्ट हो गया, कटायन में, एक इलेक्ट्रॉन निकल गया। तो ये है आयोनाइजेशन एनर्जी जिसकी मदद से हमने उस इलेक्ट्रॉन को निकाला। तो बच्चों सोडियम का एग्जांपल मैंने पहला केस डिस्कस करा। इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऐसे होती है कि अगर ये एक इलेक्ट्रॉन लूज कर ले नोबल गैस में कन्वर्ट हो जाएगी। तो जब इसके ऊपर आयोनाइजेशन एनर्जी लगती है ये अपना इलेक्ट्रॉन लूज करती है। जैसे ही अपना इलेक्ट्रॉन लूज करती है बेटा, उसी टाइम ये नोबल गैस में कन्वर्ट हो रहे थे, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन लूज होने की कैपेसिटी में है। तो यहाँ पे आयोनाइजेशन एनर्जी बहुत ज़्यादा कम लगेगी क्योंकि इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी रिमूव होना चाह रहा है। तो हल्की सी एनर्जी लगाओगे साथ ही इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा। तो इन, इन केसेस में मेटल्स में आयोनाइजेशन एनर्जी जो होती है वो यूजुअली बहुत लो होती है, नेगेटिव होती है और आसानी से इलेक्ट्रॉन इनमें से निकल जाता है।
केस टू लिया मैंने जी आपके लिए, और केस टू लिया था बेटा मैंने आपके सामने नोबल गैसेस का। कोई भी नोबल गैस उठा लो बेटा, उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन फुली फिल्ड होगी ही होगी। ऐसी नोबल गैसेस में से इलेक्ट्रॉन को निकालना इम्पॉसिबल है काइंड ऑफ। तो अगर यहाँ पे आयोनाइजेशन एनर्जी लगाएँगे, बहुत बहुत ज़्यादा आयोनाइजेशन एनर्जी लगेगी। सो ये जो मैं तो आपको हाइपोथेटिकल करके दिखा रहा हूँ, it is not possible, it is not possible, ठीक है। सो इसी तरह मैंने आपसे केस डिस्कस करा थ्री। थर्ड केस में मैंने ग्रुप सेवनटीन का एलिमेंट लिया जो ऑलरेडी वेट कर रहा है कि उसको एक इलेक्ट्रॉन मिले तो वो नोबल गैस बन जाए, पर यहाँ पे हम इसके इसे इनके अंदर से इलेक्ट्रॉन निकालने की कोशिश कर रहे हैं, तो यहाँ पे अगेन ये बहुत बहुत हाई आने वाली है, इलेक्ट्रॉन निकालना बहुत बहुत टफ हो जाएगा, काइंड ऑफ इम्पॉसिबल हो जाएगा हमारे लिए, ठीक है जी। सो यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा आयोनाइजेशन एनर्जी आपको देखने को मिलेगी। फिर मैंने लास्ट केस आपसे डिस्कस करा था जिसके अंदर मैंने एक अल्कली मेटल ली थी पोटेशियम, उसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकाला आयोनाइजेशन एनर्जी वन की मदद से, ये बहुत ज़्यादा लो लगी, ठीक है, बहुत ज़्यादा लो हुई, यूज हुई, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी बाहर आना चाह रहा था। उसके बाद आप जब आप आयोनाइजेशन एनर्जी टू लगाओगे, इसी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में से एक इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद अगला निकालोगे, वो पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि ये बहुत बहुत ज़्यादा हाई और पॉजिटिव हो जाएगी, क्योंकि अब आपके पास एक इलेक्ट्रॉन निकाल के आप पहुँच गए नोबल गैस में। सो, जब के पॉजिटिव हमारे पास है, यानी इसके पास अठारह इलेक्ट्रॉन है, सो के पॉजिटिव में से इलेक्ट्रॉन निकालना नॉट पॉसिबल, वेरी टफ। इस करके यहाँ आयोनाइजेशन एनर्जी बहुत बहुत ज़्यादा लग जाती है। तो आने वाले लेक्चर्स में मैं आपको इसकी वेरिएशन करवाऊंगा कि ये पीरियड और ग्रुप में कैसे वेरी करती है। तो आज के लिए इतना ही। Stay home, stay safe, study hard.